निश्चित रूप से यह हमारे Bihar वासियों के लिए सौभाग्य का विषय है, कांग्रेस जनों के लिए सौभाग्य का विषय है कि माननीय राहुल गांधी जी ने जो यात्रा की शुरुआत पहले की थी और अब फिर न्याय यात्रा के रूप में पूरा देश का वो भ्रमण करने जा रहे हैं, जिसमें Bihar का भी हिस्सा आएगा। लगभग चौ, चार सौ पच्चीस किलोमीटर Bihar से वो गुजरेंगे और सात जिला वो कवर करेंगे Bihar में।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation, मैं हूं आपके साथ नरोत्तम। राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा के बाद अब न्याय यात्रा पर निकलने वाले हैं। मणिपुर से लेकर गोवा तक वो न्याय यात्रा करेंगे। इसी क्रम में वो Bihar में भी आएंगे। हमारे साथ है कांग्रेस एमएलसी समीर सिंह। राहुल गांधी के Bihar में भी यात्रा होने वाला है।
निश्चित रूप से यह हमारे Bihar वासियों के लिए सौभाग्य का विषय है, कांग्रेस जनों के लिए सौभाग्य का विषय है कि माननीय राहुल गांधी जी ने जो यात्रा की शुरुआत पहले की थी और अब फिर न्याय यात्रा के रूप में पूरा देश का वो भ्रमण करने जा रहे हैं, जिसमें Bihar का भी हिस्सा आएगा। लगभग चौ, चार सौ पच्चीस किलोमीटर Bihar से वो गुजरेंगे और सात जिला वो कवर करेंगे Bihar में।
कौन कौन से वे जिले हैं जो जहां पर राहुल गांधी दौरा करेंगे?
अभी स्पष्ट रूप से उसमें कुछ संशोधन होना है, तो संशोधित ये जब सूची जारी हो जाएगी, आज हो जाए कल हो जाए, तब आपको बता देंगे।
भारत जोड़ो यात्रा के बाद न्याय यात्रा मिलेगा।
देखिए, राजनीतिक रूप से क्या फ़ायदा होगा नहीं होगा वो तो वक्त बताएगा, लेकिन फ़िलहाल जो है सो भारत जोड़ो यात्रा देश के लिए लाभप्रद इस मामले में रहा कि जिस तरह से सांप्रदायिक ताकतें फन उठा रही थी और समाज के लोगों को बांटने का काम कर रही थी, उसी को रोकने के लिए और सद्भावना देश में कैसे कायम रहे, ये प्रश्न था हम सबों के सामने। इसी उद्देश्य को लेकर के माननीय राहुल गांधी जी ने भारत जोड़ो यात्रा की और उसमें वो निश्चित रूप से सफल रहे। राजनेता का सिर्फ मतलब यही नहीं होता है कि वो चुनाव में कितने सफल रहे, बल्कि अगर कोई कार्यक्रम, कोई आइडियोलॉजी को लेकर आगे बढ़ते हैं और उसमें जनसमर्थन उनको मिलता है तो वो सफल माना जाता है। इसलिए हम समझते हैं कि उसका असर देश पर पड़ा है और बेहतर असर पड़ा है। दूसरी यात्रा जो भारत सरकार ने वादे किए थे, मोदी सरकार ने, दस साल में अभी तक कुछ भी नहीं हुआ।
न बेरोजगारी दूर हुआ, न किसानों की समस्या का समाधान हुआ, न महिलाओं का उत्थान हुआ। देश विकास के मामले में काफ़ी फिसड्डी साबित हो रहा है। तो स्वाभाविक रूप से इस देश के नौजवानों को न्याय मिले, महिलाओं को न्याय मिले, किसानों को न्याय मिले, इसीलिए तो ये न्याय यात्रा पर निकलने वाले हैं। और 14 जनवरी से 25 20 जनवरी तक वो यात्रा करेंगे और हम समझते हैं कि इस यात्रा का भी असर देशव्यापी पड़ेगा, ऐसी संभावना है।
Bihar में लंबे अरसे तक कांग्रेस शासन की है, उसके बाद कांग्रेस का ज़मीन Bihar में खिसक चुका है। ऐसे में Rahul Gandhi Bihar में जब यात्रा करेंगे तो क्या अपनी पुरानी ज़मीन को कांग्रेस पार्टी ले पाएगी?
मैंने आपको पहले भी कहा है कि Rahul Gandhi सत्ता की राजनीति में विश्वास नहीं करते हैं। कांग्रेस की स्थिति कमज़ोर हुई इसलिए कि जब से Bihar में जातीय राजनीति का पदार्पण हुआ है तभी से हम पिछड़े हैं। इसलिए पिछड़े हैं कि हमारा जो आइडियोलॉजी है उसमें हिंदू, मुसलमान, अगड़ा, पिछड़ा सबको एक समान लेकर चलने की बात है। हम लोग कभी जाति विशेष को लेकर के पार्टी को मजबूत करने का काम नहीं किया है। तो स्वाभाविक रूप से जब जातीय राजनीति का बोलबाला होने लगा तो हम कमज़ोर हुए, लेकिन अंतोगत्वा जब जाति राजनीति से, सांप्रदायिकता से देश को, Bihar को नुकसान जब होगा तो लोग अंतोगत्वा महसूस करेंगे और कांग्रेस की जो गांधीवादी विचारधारा है उसको अपना करके एक बार फिर से कांग्रेस की तरफ आएंगे। और Rahul Gandhi जी इसी उद्देश्य से यात्रा भी कर रहे हैं कि सद्भावना लाना है और अभी जो न्याय यात्रा की शुरुआत वो करने जा रहे हैं उसमें विशुद्ध रूप से देश के नौजवानों के साथ न्याय हो, किसानों के साथ न्याय हो, महिलाओं के साथ न्याय हो, तो सबों के साथ न्याय मिले, इसी के लिए वो यात्रा पर निकलने वाले हैं।
एक और भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर के मुद्दे को लेकर जोर शोर से उठा रही है, दूसरी ओर आप लोग यात्रा पर यात्रा कर रहे हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी तो पूछ रही है कि Rahul Gandhi कितने भी यात्रा कर ले, लेकिन 24 में तो मोदी जी ही आएंगे। क्या यात्रा करने से मोदी जी को रोक पाएंगे कांग्रेस पार्टी?
देखिए, मोदी जी का एकमात्र उद्देश्य है सत्ता पाना। चाहे देश का सद्भावना बिगड़ जाए तो बिगड़ जाए, लेकिन उनको सत्ता में बने रहना है। हमारा उद्देश्य है सत्ता में हम रहें कि नहीं रहें, लेकिन समाज में सद्भावना पैदा करना। दोनों का अलग-अलग रास्ता है। एक सद्भावना का रास्ता है और एक जो है सो धार्मिक उन्माद पैदा करके सत्ता में बने रहने का है। अब बताइए कि समाज हित में, राष्ट्र हित में, देश हित में या विश्व शांति के रूप में राजीव गांधी अच्छे माने जाएंगे या सत्ता में बने रहने के लिए प्रधानमंत्री बने जाएंगे? कोई भी विचारक हो, होगा, कोई समाज सेवी होगा, स्वाभाविक रूप से देखेगा कि देश में और दुनिया में अमन चैन हो, देश का विकास हो, ये रास्ता हो। प्रधानमंत्री तो बनने का बहुत तरह का बात है। आजकल सेंटिमेंट उभार लीजिए तो वो क्या कर रहे हैं, पिछले नौ वर्ष से दो बार दो चुनाव जीत गए, वो कैसे जीते? इसलिए कि हमारे अंदर जो एक बंटवारा उन्होंने किया धार्मिक के आधार पर, हिंदुत्व उभार पैदा करके, जो देश के लिए खतरनाक है। हमारे देश की एक गरिमा रही है, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई आपस में मिल करके सद्भावना के साथ जीते रहे हैं, रहते रहे हैं। लेकिन उसको बिगाड़ देना सिर्फ सत्ता में बने रहने के लिए, लेकिन हमारे ही समाज के लोगों को, हमारे देश के लोगों को जब महसूस होगा कि धार्मिक उन्माद में बह करके हम लोगों ने देश के भाईचारा को ख़त्म किया और मोदी को सत्ता में लाया, लेकिन अंतोगत्वा मिला कुछ नहीं, तो फिर पछतावा होगा और उस समय समय हाथ से निकल चुका होगा।
राहुल गांधी के Bihar यात्रा को लेकर कोई तारीख निर्धारित किया गया है?
तारीख तो चौदह तारीख से शुरू जो होगा, चौदह जनवरी से तो मणिपुर से, और बीस मार्च को ख़त्म होगा मुंबई में। तो इस बीच में एग्जैक्ट आपको प्रोग्राम हम लोग जल्दी ही दे देंगे कि Bihar वो कब पहुंचेंगे, किस जगह से पहुंचेंगे, कहाँ एंट्री करेंगे और कहाँ से फिर दूसरे राज्य में वो चले जाएंगे, उसका भी हम लोगों को मिल जाएगा। वो अभी कुछ थोड़ा संशोधन होना था जिसके चलते अभी हम लोगों के पास नहीं आया।
तो आपने सुना क्या कुछ कर रहे थे कांग्रेस एमएलसी समीर कुमार सिंह। अभी तक के लिए बस इतना ही। आप बने रहे news4Nation के साथ।